देख रहे हैं TARANG 24 news, मैं रवि कुमार पांडे आप लोगों के साथ। आप लोगों को बताना चाहूँगा कि मैं आज ग्राम पंचायत में आया हूं, जहां आप लोगों को बता दें कि लोग Vaccination को लेकर जो है लोग काफ़ी ज़्यादा भ्रमित रहे। देखने को ये मिल रहा है यहाँ पर कि कुछ लोग यहाँ पर इकट्ठा थे, इनसे जानने की हम कोशिश करेंगे कि वैक्सीन इन्होंने लिया या नहीं लिया है, या फिर इनकी राय क्या है वैक्सीन पे, इनको लेना है या नहीं लेना है, किस तरीके से इनके अंदर क्या दिमाग में चल रहा है। क्या नाम है भैया आपका?
हमारा राम नारायण जायसवाल नाम है सर।
क्या वैक्सीन अभी तक आपने लिया?
नहीं लिया नहीं है, विचार बना रहे लेंगे, जल्द से जल्द, जल्द से जल्द लेंगे।
कब तक? अभी आप ये बताइए कि वैक्सीन आपके परिवार में कितने लोग हैं?
हमारे परिवार में तो हैं 5-6 लोग,
अभी तक किसी को लगवाया गया?
अभी नहीं लगवाएगा।
किसी को भी नहीं लगवाया गया। तो इस पे अभी तक आपने क्यों नहीं लगवाया, क्या था आपके मन में?
मन में ये कुछ नहीं था, क्या था कि जब शुरुआत हुई थी तो उससे सब लोग डर गए, इसी उससे में से अब ये समय ये है कि सुधार कुछ हो गया है, तो अब चाह रहे हैं कि सब लोग लगवाएंगे।
जी। हम्म हम्म जी, अभी अब लगवाएंगे आप वैक्सीन।
जी।
हमारे साथ और भी इंसान हैं यहाँ पे और इनसे बात करने के। भैया, आपने अभी तक वैक्सीन आपने लिया या नहीं?
अभी तो नहीं लिया हूँ, लेने वाला हूँ। मतलब मेरा सुरेश बंसल नाम है।
क्या नाम है आपका? तो अभी तक आपने वैक्सीन क्यों नहीं लिया?
क्योंकि हो गया अभी लोग ले रहे हैं तो हमने सोचा कि देख लें क्या क्या होता है, इसलिए इसके बाद फिर हम भी लेंगे।
मतलब कहीं ना कहीं आपके मन में ये चीज़ था कि वैक्सीन हानि लोगों को पहुंचा रही है।
पहुंचाती है और पहुंचा रही थी एक समय पर, इसलिए हम
जी। कब से आपको लगा कि वैक्सीन अब हमको लेनी चाहिए?
अब यही 4-6 दिन के पहले से लग रहा है कि कुछ लाभदायक है वैक्सीन, बस हो गया लगवाए।
तो वैक्सीन अब आप लगवाएंगे। आपके परिवार में कितने लोग हैं?
हमारे परिवार में तो बस 10-12 लोग आदमी हैं,
अच्छा, तो 10-12 लोगों में से किसी ने अभी तक नहीं लगवाया है।
अभी नहीं, योजना बना रहे हैं।
आज वैक्सीन का महाअभियान जारी किया गया है Vaccination का, कि हर जगह जो है वैक्सीन लगाई जा रही है और हर जगह का लगभग 2 दिन पहले तक वैक्सीन भी कुछ खत्म हो गई थी, जिसके चलते लोग जा तो रहे थे लेकिन वैक्सीन नहीं लग पा रही थी। और हम ये कहना चाहेंगे कि वैक्सीन जो भारत की वैक्सीन है, लोग इस पर अमल भी कर रहे हैं और अच्छे से लगवा रहे हैं। हमारे साथ और भी भैया हैं। क्या नाम भैया आपका?
ददुलिया बंसल।
अच्छा, आपने वैक्सीन लगवाया या नहीं अभी?
नहीं, अभी नहीं।
आपकी उम्र क्या है?
अभी हमारी उम्र अब 40 से भी कम है सर।
अभी 40 से आपकी उम्र कम है। तो आप ये बताइए कि आपने वैक्सीन अभी तक क्यों नहीं लिया?
के बात यह है कि पहले हंगामा रहा इधर उधर, अब सोच रहे हैं कि लगवाएंगे सर।
अच्छा, आप लगवाएंगे। आपके परिवार, लगभग आपके परिवार में कितने लोग हैं?
4-5 लोग हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं।
अच्छा, तो वैक्सीन लगवाने वाले कितने लोग हैं उसमें?
उसमें वैक्सीन लगवाने वाले हम हैं, हमारी घर वाली हैं।
यहाँ पे कोई जागरूकता फैलाने के लिए कोई इंसान आया, जिस किसी ने कहा आपको कि वैक्सीन आप लगवाएं?
अभी तक तो कोई नहीं कहा ये कि ग्राम पंचायत में लग रहा है, कैंप गिर रहा है, तो सोच रहे हैं कि लगवाएंगे सर।
जी बिल्कुल। यहाँ पे कुछ महिलाएं भी हैं जिनसे हम बात करने की कोशिश करेंगे।
दीदी, आपने वैक्सीन लिया? अच्छा, ये इनके अंदर जरूर डर दिख रहा है कहीं ना कहीं, चूंकि एक भाग रही हैं और सुनने को भी तैयार नहीं, हमारी बात नहीं, हम भी इनको कहीं ना कहीं जागृत करते। तो भैया आप क्या कहेंगे, वैक्सीन लगवाना चाहिए या नहीं?
जी जी, लगवाना चाहिए।
सभी को लगवाना चाहिए। एक बार कैमरे की तरफ देखकर आप बोलें कि वैक्सीन सभी लगवाएं।
जी, सबको लगवाना चाहिए, सबको लगवाना चाहिए, बहुत फ़ायदे में है ये।
आप भी जनता को यह संदेश दे रहे हैं।
जी जी जी, हम सबसे बोल रहे हैं और हम तो खुद लगवाएंगे, घर में सबको लगवाएंगे और चालू भी है और लग भी रहा है।
बिल्कुल,
और जो पहले का जो था ये अफवाह, तो ये थोड़ा मतलब था, पर जी जी नहीं, कहीं न कहीं था।
कहीं ना कहीं बिल्कुल जी
अब सही है, अब बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। अब लगवाना चाहिए, जो नहीं लगवाए हैं तो लगवाना चाहिए, जल्द से जल्द लगवाना चाहिए।
जी। यहाँ पे हमारे साथ और भैया हैं, आप भी क्या जनता से उम्मीद करेंगे? आप कहेंगे जनता को लगवाने के लिए कि नहीं?
नहीं, अब जनता लगवाएगी तभी तो अच्छा है, क्योंकि वैक्सीन हमारे कोरोना वायरस का दवाई है और क्योंकि परेशानी बढ़ती है, कोरोना फैलता है तो सभी को, इसलिए वैक्सीन लगवाना बहुत ज़रूरी है सबको।
आप भी जनता को ये कह रहे हैं?
जी सर।
आप भी कैमरे की तरफ बोल के कहें कि भाई आप सभी लोग जो है वैक्सीन लगवाएं।
हाँ सर, ये अभी हाँ सभी लोग वैक्सीन लगवाएँ, हम भी लगवाएंगे सर वैक्सीन, इसलिए कि अपने शरीर के सुरक्षा के लिए लगवाएंगे और सबको भी कहेंगे कि लगवाइए अपने गांव पड़ोसी को सबको।
कैमरा वहाँ है, आप उधर देख के। बहुत बहुत धन्यवाद। यहाँ के जो जनता है सपोर्ट कर रहे हैं वैक्सीन को कि वैक्सीन लोग लगवाएं और उसका फायदा उठाएं। तीसरी लहर बहुत जल्द आने वाली है, लोग कह रहे हैं इस टाइम पे जो डेल्टा नाम की जो फिर से रोग जो फैल रहा है और तीसरा जो है लहर स्टार्ट हो रहा है, ऐसा ना हो कि जो जो वैक्सीन ना लगवा रहे वो साफ हो जाए, क्योंकि जो वैक्सीन लगवा लिया है उनको कोरोना तो होगा लेकिन वो उनको कोई दिक्कत नहीं होगी कोरोना होने के बावजूद भी। लेकिन तीसरी लहर में जो जो वैक्सीन नहीं लगवाए हैं ये कहा जा सकता है कि कहीं ना कहीं वो साफ हो सकते हैं, क्योंकि वो बिल्कुल नहीं रोक पाएगा जो वैक्सीन नहीं लगवा पाए हैं। धन्यवाद। अभी तक आप देख रहे थे TARANG 24 news, मैं रवि कुमार पांडे, कैमरामैन रविलास मिश्रा के साथ। नमस्कार, जय हिंद।